भारत सरकार द्वारा आजीविका मिशन के अंतर्गत चलाई जा रही योजना के अनुसार लखीमपुर खीरी जिले के तहसील पलिया के ग्रामों में अब आंगनवाड़ी केंद्रों पर स्वयं सहायता समूह की महिलाएं राशन बांटने का कार्य करती नजर आ रही है, जिससे लोग महिलाओं की सराहना करते नजर आ रहे हैं।
दरअसल देखा जाए तो महिलाएं भी पुरुषों से कम नहीं है। यदि उनको भी एक अवसर दिया जाए तो वह अपने काम को अंजाम देंगी, वह अपने काम को बखूबी निभाएंगी। वहीं महिलाओं को एक मौका क्षेत्र में चल रहे स्वयं सहायता समूह दे रहा है, जिसके चलते महिलाएं अपने पैरों पर खड़ी हो रही है, जिसमें महिलाओं को अनेक प्रकार के रोजगार दिए जाते हैं। इसको देखते हुए महिलाओं को एक और रोजगार दिया गया, जिसमें अब महिलाएं आंगनबाड़ी केंद्रों पर राशन बांट रही है। बताते चले, भारत सरकार द्वारा चलाई जा रही बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना उत्तर प्रदेश राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के अंतर्गत क्षेत्र में चल रहे स्वयं सहायता समूह में महिलाओं को रोजगार दिया जाता है, जिसमें महिलाएं अनोखी सामग्री दरी, तकिया, टोपी, चप्पलें, दवाई व अन्य कई वस्तुओं का निर्माण महिलाओं के द्वारा किया जा रहा है। इसी बीच महिलाओं को एक और रोजगार दिया गया, जिसमें महिला आंगनबाड़ी केंद्रों पर खाद्य सामग्री बांटने का काम कर रही है। इसमें महिलाओं के द्वारा हरे, नीले, पीले, गुलाबी व लाल इत्यादि रंगों के पैकेट में राशन भरकर वितरण किया जाता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसमें महिलाएं कुपोषित बच्चे, तीन माह से तीन वर्ष के बच्चे, तीन वर्ष से छह वर्ष तक के बच्चे, ग्यारह से चौदह वर्ष तक की किशोरी बच्चे व गर्भवती महिलाओं आदि को खाद्य सामग्री दी जाएगी।
ये गर्भवती महिला है, धात्री महिला है, हमारे में एक सौ आठ महिला हैं, उनको हम बांट रहे हैं।
अच्छा। अच्छा आपको 108 महिलाओं को ये राशन देना है।
हाँ जी सर।
तो अ, ये बताइए अ, ये राशन आपको कहाँ से मिला?
ये राशन हमारे समूह से मिला है हमको बांटने के लिए।
अच्छा बांटने के लिए मिला राशन। तो इसमें अलग अलग कलर हैं तो क्या अलग कलर वाइज बांटना होता है?
जी, इसमें लाल भी हैं और हरे भी हैं और नीले भी हैं।
हम्म हम्म हम्म।
हमारे में गुलाबी तो आया नहीं।
अच्छा गुलाबी नहीं है आपका। तो ये सब कलर वाइज आपको बांटना है।
जी।
तो ये कब से आप लोग पैकिंग कर रही हैं और कितने दिन हो गए ये?
चार दिन हो गए।
तो अभी तक कितनी महिलाओं को आपने राशन बांट दिया?
कम से कम तीस महिला को बांट दिया।
अच्छा तीस महिला को बांट दिया। तो इसमें आपका पूरा समूह काम करता है?
हाँ जी, ग्यारह महिला है मेरे समूह में, ग्यारह काम करते।
क्या नाम है आपके समूह का?
हमारे समूह का कन्हैया रहना स्वयं सहायता समूह।
लखीमपुर खीरी से फारूक हुसैन की रिपोर्ट।